वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? आज जो रेसिपी आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ, ये बहुत सारे लोगों की फरमाइश पे बना रही हूँ। बहुत सारे लोग परेशान होते हैं कि जब हम घर में cake बनाते हैं तो हमारा cake अच्छी तरह फूलता भी नहीं है और जालीदार भी बन के रेडी नहीं होता। ये जालीदार कैसे बनेगा और सही तरीके से फूलेगा कैसे, बेकरी से सौ गुना बेहतर घर में कैसे बनेगा, उसके लिए अपने रेसिपी को पूरा देखना है बिना स्किप किए। तो अगर वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, साथ में जो बेल का आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, उसी से मेरी हर न्यू वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने को मिलेगी। तो बनाते हैं मज़ेदार किस्म का Tea Cake. ये देखिए जी, Tea Cake Banane के लिए सबसे पहले एक मैंने बाउल ले लिया, दो अदद अंडे लूँगी, अंडों को तोड़ लेंगे हम बाउल के अंदर। सारी वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए, फिर ही आपको समझ आएगी। अगर आप स्किप करके देखेंगे तो रेसिपी आपकी बर्बाद हो जाएगी, ज़रा भी आपको समझ नहीं आएगी। इसमें कोई भी आ, हम जो इलेक्ट्रिक बीटर है उसका इस्तेमाल नहीं करने वाले, ना ही किसी ग्राइंडर का, सिर्फ जो हाथ वाला बीटर होता है उसी से हम अच्छी तरह बीट करेंगे। अंडों को हमने पाँच मिनट तक बीट कर लेना है। ये देखिए जी, अंडों को मैंने पाँच मिनट तक बीट कर लिया था। ये ऊपर देखिए जाग सी आ गई है, बस इसी तरह का हमें चाहिए। अब ये मैंने शुगर ली है पाउडर वाली, पिसी हुई चीनी, चीनी आप लें दानेदार, उसको ग्राइंडर में डालकर उसकी आप जो पाउडर शुगर है वो घर में रेडी कर सकते हैं। ये मैंने ली है पौना कप। ये देखिए अच्छी तरह हमने चीनी और जो अंडे थे उनको बीट किया है तो हमारा ये क्रीमी सा टेक्सचर हो गया, इसी तरह का हमें चाहिए। अब हाफ कप मैंने कुकिंग ऑयल लिया है, ये डालेंगे। सारी मेजरमेंट आपने एक कप से ही करनी है। अच्छी तरह इसको भी हम इस तरह बीट कर लेंगे। जितना हम इसको अच्छी तरह बीट करेंगे उतना ही हमारा cake फूलेगा भी और जालीदार भी बनेगा। वन teaspoon जितना इसके अंदर मैं वनीला एसेंस का डालूंगी, इससे बहुत ही प्यारी सी खुशबू आएगी और जो अंडों की स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाएगी। अब ये देखें जी, मैंने वही कप से मैदा लिया है, दो कप, मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है, सॉरी। और वन teaspoon मैंने इसके अंदर बेकिंग पाउडर का डाला, इस तरह का बहुत आसानी से मिल जाता है। चुटकी भर मैंने इसके अंदर फूड कलर डाला लेमन वाला, और साथ चुटकी भर मैंने इसके अंदर मीठा सोडा डाला है, बेकिंग सोडा, और साथ ही मैंने चुटकी भर इसके अंदर नमक डाला। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे। आप ये ड्राई वाला किसी एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख सकते हैं, जब भी cake बनाना हो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। अब जो अंडों का बैटर हमने बना कर रखा हुआ था उसके अंदर थोड़ा-थोड़ा डालकर हम एक ही डायरेक्शन में इसको इस तरह मोल्ड करते जाएंगे।
अच्छी तरह मिक्स करना है, कोई भी अंदर गुठली या लम्स वगैरह नहीं रहना चाहिए। एक ही डायरेक्शन में करेंगे हम। और साथ ही हाफ कप जितना मैंने दूध लिया, दूध हमारा रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ना ठंडा ना गर्म। अंडे भी हमने ठंडे वाले नहीं लेने। अगर आपके अंडे फ्रिज में पड़े हुए हैं तो वो आप आधा घंटा पहले निकाल के रखें, जब वो रूम टेम्परेचर पे आएंगे तभी आप इसमें यूज़ कीजिएगा। ये देखिए जी, बैटर हमारा रेडी है। इसमें आप ड्राई फ्रूट वगैरह भी डाल सकते हैं। अब इसको हम ओवन के बगैर बेक करने वाले हैं। उसके लिए मैंने कढ़ाई में नीचे देखिए नमक डाला है और एक मैंने छोटी सी कटोरी रखी है, डायरेक्ट हम नहीं रखेंगे। और इसको हमने 45 से 50 मिनट तक मीडियम लो फ्लेम पे पका लेना है। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितना यूनिक स्टाइल में बहुत ही लाजवाब हमारा ये Tea Cake बन के रेडी हो गया। चेक करते हैं अंदर से ये पका है कि नहीं। उसके लिए मैंने एक टूथपिक लिया है, उसको हम अंदर डालेंगे और इस तरह निकालेंगे। देखिए बिल्कुल क्लीन है, इससे हमें पता चलेगा हमारा जो cake है अंदर से बिल्कुल परफेक्ट बन गया और बहुत अच्छी तरह फूल गया। अब हम इसको निकाल के 10 मिनट के लिए ठंडा करेंगे, फिर हम इसको डीमोल्ड करेंगे। छुरी से इसके किनारे हम छुड़ा लेंगे। इसी पॉइंट पे अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों में फैमिलीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी को शेयर किया करें। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। देखिए माशाल्लाह बगैर ओवन के हमने ये cake बनाया, कितना परफेक्ट बना है। ऐसे लग रहा है जैसे हमने ओवन में इसको बेक किया, लेकिन हमने बगैर ओवन के इसको बेक किया। अब छुरी के साथ कट करके दिखाती हूँ, आपको कटने से ही अंदाज़ा हो रहा होगा कि कितना ये स्पॉन्जी और सॉफ्ट बना है। अब इसके ऊपर मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट लगाऊंगी। ऊपर हमने पहले कोई भी आपके घर में वो जैम है या फिर शहद है वो ऊपर आप इस तरह अप्लाई कर लें। और थोड़े से ऊपर कटे हुए मैं बादाम इस तरह लगा दूंगी। आपके घर में कोई भी ड्राई फ्रूट है वो आप लगा सकते हैं, बादाम कोई ज़रूरी नहीं। अच्छी तरह हाथ के साथ ऊपर हम इस तरह प्रेस कर लेंगे। देखें जी माशाल्लाह बिल्कुल cake हमारा रेडी है। इसको कट करते हैं।
यकीन माने मेरे कहने पर एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार अगर आप घर में बनाएंगे तो कभी भी बेकरी से cake नहीं मंगवाएंगे, घर में ही हर बार बना के खाएंगे, क्योंकि साफ़ सुथरे माहौल में घर में बनता है और अपनी नज़र के सामने अपनी हर चीज़ अच्छी जो अंदर डाल के हम ये वाला cake बना सकते हैं। बच्चों के लिए बनाएं या फिर फैमिली को चाय के साथ बना के सर्व करें, इंशाल्लाह सबको बेहद पसंद आएगा। मेहमानों के आगे बना के रखेंगे तो यकीन माने मेहमान इसकी रेसिपी पूछे बिना कभी भी नहीं जाएंगे। इतना ये सॉफ्ट, स्पॉन्जी और एकदम यूनिक स्टाइल में हमारा ये Tea Cake बन के रेडी होगा। देखिए माशाल्लाह कितना यूनिक है। इसको आप इस तरह कट करके किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर एक हफ्ते के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये कभी ख़राब नहीं होगा। जब भी दिल करे निकालें, आप चाय के साथ इसको सर्व करें, इंजॉय करें, बच्चों को बना के दें, बच्चे इसको बेहद पसंद करेंगे। और भी मेरे चैनल पर बहुत सारी मैंने cake की वीडियो डाली हुई है, उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डालूंगी, उसे भी आप देखिएगा, वो भी आपको बेहद पसंद आएगी। चॉकलेट cake, वनीला cake, ये tea cake, dry fruit cake, tutti frutti cake, बहुत सारे cake मैंने बनाए हुए हैं, वो भी देखिएगा, वो भी आपको बेहद पसंद आएगी। सिर्फ दो अंडों से मैंने ये cake बना के रेडी किया है, यकीन माने इतना लाजवाब है। इसी के साथ उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपीज़ बहुत पसंद आ रही हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही तो प्लीज़ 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 फटाफट से ZauqeTuaam चैनल को सब्सक्राइब कर दें। साथ में जो बेल का बटन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, उसी से मेरी हर न्यू वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में देखने को मिलेगी। दोस्तों में, फैमिलीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी शेयर किया करें, लाइक किया करें, अपना और अपने प्यारों के ख्याल रखिएगा और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये cake की रेसिपी कैसी लगी है। मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।